जय हिंद दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Lucknow university BEd second semester school management and hygiene, विद्यालय प्रबंधन और स्वच्छता, इस सब्जेक्ट्स के सेकंड सेमेस्टर में ये कॉमन सब्जेक्ट है। Lucknow university BEd second semester की बात करें तो, तो इसमें हम फोर्थ यूनिट देख रहे थे। फोर्थ यूनिट की ये लास्ट वीडियो होने वाली है। इस वीडियो के बाद आपका फोर्थ यूनिट कंप्लीट हो जाएगा, जहां से आपका सोलह नंबर पक्का हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं, जैसे मिड डे मील के बारे में आपसे अक्सर सवाल पूछता है, और ये पूछता है, मैं ऐसे पॉइंट ले आ रहा हूँ जो पूछता है, जो आपके सिलेबस का मेन पार्ट है, जो आपके सिलेबस का हिस्सा है। इसके अलावा एक और आता है फर्स्ट एड, प्राथमिक चिकित्सा जिसे कहते हैं। अब दोस्तों ये वो टॉपिक है जिसके बारे में आपको पता तो है, लेकिन एक बार अगर आप देख लेंगे, पॉइंट्स आपके दिमाग में आ जाएगा तो लिखने में आसानी होगी। दोस्तों, अ, Lucknow university B Ed second semester paper common subject की बात करें तो फर्स्ट पेपर है। यूनिट फोर हम देखेंगे, विद्यालय स्वास्थ्य एवं स्वच्छता इस यूनिट का नाम है, और बुक का नाम दोस्तों आपके सब्जेक्ट का नाम है विद्यालय प्रबंधन और स्वास्थ्य विज्ञान, school management and hygiene. से पार्ट बी होने वाली ये वीडियो। पार्ट ए में हमने बेसिक कॉन्सेप्ट देखा था, स्वास्थ्य क्या है, स्वास्थ्य शिक्षा क्या है, सरकार द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा, द्वारा चलाई गई स्वास्थ्य अभियान कौन-कौन से हैं, इसके अलावा स्कूल में स्वास्थ्य कार्यक्रम के उद्देश्य, ये तमाम चीज़ें हमने इस वीडियो में पार्ट ए में देखी थी। और यहाँ हम पार्ट बी शुरू करने वाले हैं। पार्ट बी में मिड डे मील और इससे संबंधित छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, उसको देखेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं मिड डे मील के बारे में। क्या है मिड डे मील, मतलब दिन के मध्य में दी गई भोजन, जिसे मध्य भोजन या मध्याह्न भोजन भी कहते हैं। जनरली हम समझने की कोशिश करेंगे दोस्तों। तो देखिए, अ, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को केंद्रीय प्रायोजित स्क्रूम, स्कू, अ, स्कीम के रूप में प्रारंभिक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पोषणिक सहायता कार्यक्रम शुरू किया गया था। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से ये भारत सरकार में शुरू किया गया था। किस लिए किया गया था कि स्कूल में पढ़ने वाले जो बच्चे थे उन्हें प्रॉपर न्यूट्रिशन मिल सके, उन्हें अच्छे से पोषक तत्व मिल सके, वो स्कूल में आ सके। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जो भूख की वजह से स्कूल नहीं आते थे कि उन्हें दिल में भूख, देखो प्राइमरी का बच्चा कक्षा एक से पाँच तक का बच्चा डेफिनेटली उसको भूख लग जाती है, फिर वो घर जाएगा, घर जाने के बाद आता नहीं था, टिफ़िन लेके आना, और बहुत से ऐसे परिवार थे जो खाना नहीं बना सकती थी उस समय। तो स्कूलों में नामांकन बढ़ाने के लिए, स्कूलों में एडमिशन्स को बढ़ाने के लिए, जो बच्चे स्कूल ड्रॉप कर देते थे उनको कम करने के लिए, बच्चों को प्रॉपर न्यूट्रिशन मिले, इन सभी चीज़ों के लिए केंद्र सरकार ने एक योजना लाई कि ऐसा है हम बच्चे को स्कूल में खाना भी देंगे, जिसे हम मिड डे मील यानी कि मध्याह्न भोजन हम कहते हैं। तो इसको ज़रा और समझते हैं, देखिए क्या हुआ, इससे फ़ायदा क्या हुआ। इससे एक और फ़ायदा हुआ कि बच्चे स्कूल में आने लगे। दूसरे कि एक एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हुआ वहाँ पे। अब मान लीजिए जो खाना बनाने वाली आई या खाना बनाने वाले आए, सहायक आए, तो इसमें क्या हुआ, एक एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हुआ और एक बच्चों को लगा कि हाँ चलो हमें खाना भी मिलेगा, तो इस बहाने से भी बच्चे स्कूल आने लगे।
हालांकि शुरुआत में इसकी क्वालिटी इतनी ख़राब रखी गई, देखो वो करप्शन की बात है ना, सरकार पैसा देगी स्कूल में खाना बनाने के लिए, अब लोग उसमें भी पैसा बचाने लगे। मतलब अगर कितनी शर्म की बात है ना कि सरकार बच्चों के खाना के लिए प्रॉपर न्यूट्रिशंस के लिए हम पैसे दे रहे हैं और आप वही ख़त्म कर दे रहे हैं, या आप केवल कोटा पूरा कर रहे हैं, केवल कागजों में दिखा रहे हैं। खैर बात कर लेते हैं। देखिए मध्याह्न भोजन योजना सरकार की एक योजना है जिसके अंतर्गत पूरे देश के प्राथमिक और लघु माध्यमिक विद्यालय के छात्रों को दोपहर का भोजन निःशुल्क प्रदान किया जाएगा। कोई पैसे तो लगते नहीं थे। नामांकन बढ़ाने के लिए, ठीक है, प्रतिधारण और उपस्थिति तथा इसके साथ बच्चों में पौष्टिक स्तर सुधार करने के लिए, ठीक है, 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को केंद्रीय प्रायोजित स्कीम प्रारंभिक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पौष्टिक सहायता कार्यक्रम शुरू किया गया था। अधिकतर बच्चे खाली पेट स्कूल पहुंचते थे। जो बच्चों को स्कूल आने से पहले भोजन करते हैं उन्हें भी दोपहर तक भूख लग जाती है। खाली पेट आ रहे हैं और जो बच्चे सुबह भी खा लेंगे उसे दोपहर तक भूख लग जाएगी और वो अपना ध्यान पढ़ाई पर केंद्रित नहीं कर पाते थे। मिड डे मील भोजन बच्चों के लिए, यहाँ से याद रखना, पूरक पोषक मतलब कंप्लीट न्यूट्रिशंस के स्रोत और उनके स्वास्थ्य विकास के रूप में कार्य कर सकता है। यह समतावादी मूल्यों में प्रसार में भी सहायता कर सकता है क्योंकि कक्षा के विभिन्न सामाजिक पृष्ठभूमि वाले। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक जैसे मान लीजिए उन्नीस सौ पंचानवे की अगर हम बात करें तो इससे एक ये भी फायदा होगा कि हर एक वर्ग और हर एक समाज, चाहे वो, वो ऊंच, ऊंचे वर्ग का हो या नीचे वर्ग का हो, चाहे एक धर्म का हो दूसरे धर्म का हो, सब बच्चे एक साथ बैठ मिलकर खाएंगे तो यहाँ पे एक, एक एकता की भावना भी का विकास होगा, एकता की भावना भी बढ़ेगी। तो देखिए, क्योंकि कक्षा में बच्चे विभिन्न पृष्ठभूमि के बच्चे साथ बैठते हैं और साथ खाना खाते हैं तो इससे क्या होगा, एक एकता की भावना बढ़ेगी। विशेष रूप से मध्याह्न भोजन स्कूल के बच्चों के मध्य जाति व वर्ग के अवरोध को मिटाने में सहायक हो सकता है। Very good point. School की भागीदारी में लैंगिक अंतरकाल अंतराल को भी कम कर सकता है क्योंकि यह बालिकाओं को स्कूल जाने से रोकने वाले अवरोधों को समाप्त करने में सहायता करता है। ठीक है, बच्चियां जैसे मान लीजिए थी कि पढ़े चल जाइए तो खाना के बनाए, मतलब अगर स्कूल चले जाओगे तो कौन खाना बनाएगा, इस तरीके की बात, तो जहाँ के वहाँ पे जाके खाना खा सकती है। मत, अ, ये मध्याह्न भोजन स्कीम छात्रों के ज्ञानात्मक नॉलेज, भावात्मक और सामाजिक भाव मतलब इमोशंस और सामाजिक विकास में सहायता करता है। सुनियोजित प्रॉपर तरीके से सिस्टमेटिक मिड डे मील भोजन को बच्चों में विभिन्न अच्छी आदतें डालने के अवसर के रूप में उपयोग में लाया जा सकता है। यह स्कीम महिलाओं को रोजगार के उपयोगी के स्रोत भी बनता है, महिलाओं को एक जॉब अपॉर्चुनिटी भी देता है। तो ये हो गई दोस्तों मिड डे मील के बारे में। यहाँ पे आपको समझने वाली क्या बात है कि इससे फ़ायदा क्या हुआ, बच्चों में न्यूट्रिशंस प्रॉपर मिलने लगे, बच्चों में जो जाति वर्ग को लेके भेदभाव थी उसको कम किया गया, बच्चे स्कूल एडमिशन्स आने लगे, बच्चे स्कूल में रुकने लगे, जिन्हें ब-, बीच में भूख लग जाती थी उनको खाना मिलने लगा। महिलाओं के शिक्षा, अ, बच्चियों के शिक्षा के लिए इसमें काफ़ी अच्छा विकास हुआ।
और रोजगार का भी साधन बना। तो ये सारी चीज़ें मिड डे मील योजना के बारे में हो गई। उन्नीस सौ पंचानवे में इसको शुरू किया गया था। मिड डे मील योजना के उद्देश्य की बात करें तो सेम चीज़, प्राथमिक स्कूलों में छात्रों के प्रवेश की संख्या, एडमिशन ज़्यादा से ज़्यादा बने, प्राथमिक स्तर पर अपव्यय को रोककर बालकों को प्राथमिक स्कूलों में रोक, मतलब जो बच्चे चले जाते थे, जो बच्चे एडमिशन कैंसिल करते थे उनको रोकने के लिए उनकी अटेंडेंस बनी रहे, क्योंकि भाई दोपहर में खाना मिलेगा तो बच्चे अटेंडेंस मिलने रहे। छात्रों की पौष्टिक भोजन द्वारा स्वास्थ्य, एक प्रॉपर न्यूट्रिशन को स्वास्थ्य अच्छा रहे, बिना किसी भेदभाव के एक साथ भोजन करने से भ्रातृभाव का भाव उत्पन्न हो, ठीक है, ब्रदरहुड की भाव उत्पन्न हो और जाति भेद को ख़त्म किया गया, ठीक है। अभी मैं एक अपना किस्सा बताऊंगा इसके बारे में, ठीक है, पहले ये देख लेते हैं। मिड डे मील योजना केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई। इस योजना में केंद्र सरकार 75% और राज्य सरकार 25% व्यय खर्च करे, मतलब बेयर करेगी। जैसे 75% पैसा केंद्र सरकार देगी, 25% राज्य सरकार देगी। सरकार भोजन के लिए खाद्य सामग्री गेहूं, चावल व अन्य पदार्थ उपलब्ध कराती है। भोजन कराने के लिए 25 बालकों पर एक रसोइया और एक सहायक रसोइया और 25 से अधिक बालकों पर दो रसोइया और दो सहायक रसोइयों की व्यवस्था की गई जो खाना पकाने का काम करेंगे। अब मैं बता देता हूँ, जैसे हम लोग जब पढ़ते थे उस समय, खैर मेरी प्रा-, प्राइमरी जो एजुकेशन वो प्राइवेट में हुई है, क्लास सेवन से मैं एजु-, गवर्नमेंट स्कूल में आ गया। तो उस समय सेवन्थ क्लास के बच्चों को खाना नहीं मिलता था। हाँ, सेवन्थ क्लास के बच्चों को खाना नहीं मिलता था, हाँ बिल्कुल, छोटे बच्चों को खाना मिलता था। तो बच्चे शर्माते थे शुरू शुरू में ना, वो स-, वो शर्माते थे कि अरे यार मुझे खाना लेने जाना है, और इंटर कॉलेज था तो वो शर्माते थे। तो हम छोटे बच्चों को क्या कहते, प्लेट देते कि तुम जाओ लेके आओ, नहीं खाना बस लेके आ जाओ। अब देखो केवल शर्मान जाने में शर्माते थे, जैसे खाना लेके आए बाहर उनको सब लूट पड़ती थी कि अरे खा जाओ खा जाओ। मतलब हम लोग सेवन्थ क्लास में थे, एट्थ क्लास में थे, तो हम लोग खा जाते थे, मतलब छीन के नहीं खाते थे वो शर्मा, और बच्चों को मज़ा आता था साथ में खाने में। किसी किसी को हम लोग ड्रेस चेंज करा के भेज देते, तुम ये ड्रेस पहन के अब कैप लगा के चले जाओ, अब ये काम करो रूमाल लेके चले जाओ, तो ऐसे करके हम लोग खाना मंगा के खाते थे। तो हम लोग नहीं शर्माते थे, हम लोग खा जाते थे। हाँ, उस समय सेवन्थ क्लास में, उस समय सेवन्थ क्लास को नहीं दिया जाता था, अभी शायद टेंथ क्लास तक खाना दिया जा रहा है, तो उस समय नहीं दिया जाता। तो बच्चे जाते थे, सिक्स क्लास वाले जाते थे, हमने कहा जाओ लेके आओ खाना खिलाओ, अच्छा लगता था, ज़बरदस्ती नहीं खाते थे बट हाँ मज़ा आता था। अब सेवन, सेवन क्लास में क्या एज रही होगी। चलिए मिड डे मील योजना का मूल्यांकन करें, अगर हम इसको अगर हम थोड़ा सा इवैल्यूएशन करें। अच्छा एक चीज़ बताइए, अगर आप लोगों ने गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा है तो आप क्या आपके स्कूल में मिलता था खाना, आपने खाया कि नहीं खाया, अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। खैर लखनऊ वाले तो मुझे नहीं लगता कि गवर्नमेंट स्कूल में पढ़े होंगे, प्राइवेट में ही ज़्यादातर पढ़े होंगे। हाँ, मिड डे मील योजना के बारे में हम देख लेते हैं। अगर मूल्यांकन करें कि इसके क्या फ़ायदे हुए, क्या मेरिट्स रहा, क्या डीमेरिट्स रहा, तो देखिए मेरिट्स तो सिंपली बात है कि लागू के प्राथमिक, इसमें बच्चों की संख्या बढ़ी, बच्चे एडमिशन्स लेने के। इसमें वही बात है कि हाँ, सभी जनजाति जाति सभी के एडमिशन्स बढ़ा, ठीक है। और इसके स्कूल छोड़ने वाले बच्चों की संख्या कम हुई। गरीब, इस योजना में गरीब परिवार जिन्हें पौष्टिक आहार नहीं मिलता था उन्हें पौष्टिक आहार मिलने लगा और जिससे उनका पोषण हुआ सही हुआ। छात्रों में एक साथ बैठ के जातिगत भेदभाव खत्म हुआ, ये सही बात है। इस योजना को शिक्षा स्तर चौदह पंद्रह तक देश के साढ़े ग्यारह लाख प्राथमिक एवं उच्च माध्यमिक स्कूलों में लागू किया जा चुका था। इससे साढ़े दस करोड़ बच्चे लाभान्वित हुए, ठीक है। बाद में इसको टेंथ क्लास तक दिए जाने लगा। अच्छा, अभी एक चीज़ मुझे बता दीजिए, जो लोग अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट में एक बात बताइएगा, मिड डे मील योजना का नाम, अ, इसको बदल दिया गया है, अभी रिसेंटली इसको चेंज किया गया है, अ, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के, अ, गवर्नमेंट में, तो उसका क्या नाम रखा गया आप मुझे प्लीज़ बता दीजिएगा। अगर अभी तक देख ले तो कमेंट बताइए, अदरवाइज़ मैं लास्ट में बताऊंगा। तो ये उसका फ़ायदा हुआ। देखिए दोष भी रहा कुछ, इसका दोष भी रहा, डीमेरिट्स भी रहा। डीमेरिट्स क्या रहा, जो धनराशि सरकार ने इस योजना के स्कूल में प्रदान की जा रही थी उसका सही प्रयोग नहीं किया जा रहा था, ठीक है, समझ में आ गई बात। जैसे उस समय जब बच्चों को खाना मिलता था तो तहड़ी ज़्यादातर मिलता था, रोटी नहीं मिलता था, खिचड़ी, तहड़ी, कभी-कभी खीर भी बनता था। तो हालांकि जो हम लोगों ने खाया ना वो अच्छा था, मतलब टेस्टी था, मज़ा आता था खाने में। आए दिन समाचार पत्रों में खबर प्रकाशित होती रही कि मिड डे मील खाने से छात्र की तबीयत खराब हो गई, ठीक है। अ, इसका प्रमुख कारण मिड डे मील बनाते समय सफाई का ठीक से ध्यान, तो ये इसकी कमियां हैं, डीमेरिट्स है। अभी रिसेंटली एक वीडियो वायरल हुआ था, अ, कि नमक और रोटी खिलाया गया था मिड डे मील में। हालांकि जिस रिपोर्टर ने रिपोर्ट किया था बाद में उसको जेल हो गई, रिपोर्टर की जेल हो गई थी। चलिए, इस योजना में प्रति स्कूल गंभीर नहीं है, नहीं है, जिससे यह योजना ठीक से नहीं चल पाई, स्कूल वाले इतने सीरियस नहीं रहे। अच्छा, कोई भी योजना छात्रों के जीवन की खिलवाड़ करने की इजाज़त नहीं देती। इस योजना के प्रति गंभीरता न होने से यह बालकों के लिए लाभदायी से ज़्यादा कष्टदायी सिद्ध हो रही है, तो ये इसकी दोष है। अब आइए ज़रा कुछ पॉइंट आप देख लीजिए, उसके बाद ये वाला टॉपिक तो आपका समाप्त हो जाएगा। इस योजना में अच्छाइयाँ तो है, परंतु साथ ही साथ कुछ बुराइयाँ भी हैं। इस योजना को लागू हुए बहुत समय हो गया, परंतु इससे जो लाभ होने चाहिए थे उसका उनका प्रतिशत कम है। यदि इस योजना से जुड़े व्यक्ति अपना कार्य निष्ठा और ईमानदारी से करें तो योजना का बहुत लाभ हो सकते हैं। अपव्यय की समस्या का समाधान तथा सार्वभौमिकरण के लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। इस योजना से ही हो रही लापरवाही की जांच कर दोषियों के कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए, तभी जाके इस योजना का उद्देश्य। देखो, सही योजना है यार सरकार द्वारा बच्चों को खाना खिलाना, और जो इंसान बच्चों के खाने से अगर वहाँ पे करप्शन कर ले फिर उसके लिए क्या ही है। तो ये इसके दोस्त थे दोस्तों। मतलब कहने का मतलब ये है कि सही से मैं, मुझे लगता है कि, अ, खैर वो लोग तो इस वीडियो को नहीं देख रहे होंगे जो इस, इस संस्था से जुड़े हैं, इस योजना से जुड़े हैं, मगर फिर भी यार प्राथमिक का बच्चा अपने बच्चे जैसा होता है, उसके खाने में क्या ही बेईमानी करना यार। चलिए अब एक टॉपिक आता है दोस्तों, फर्स्ट एड जिसे हम कहते हैं, आपके टॉपिक का, आपके स्कूल करिकुलम का हिस्सा है, सिलेबस का हिस्सा है, सॉरी। तो फर्स्ट एड के बारे में देख लेते हैं, प्राथमिक चिकित्सा के बारे में देख लेते हैं। तो ये फर्स्ट एड का मतलब वही होता है अगर आपको चोट लग गई, आपको नहीं किसी को भी, ईश्वर न करे आपको कभी चोट लगे, देखो वो तो हिस्सा ही है, आ, दिल पे चोट ना लगे <laughs> दिल के भी चोट वाले भी बच्चे होंगे हमारे साथ। तो प्राथमिक चिकित्सा को किसी चोट या बीमारी के आपातकालीन इलाज के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। मान लो आपके चोट लग गई, जैसे हाथ कट गया या फिर कहीं चोट लग गई, तो डॉक्टर से जाने से पहले जो आप इलाज करा रहे हैं, जो तो तुरंत आप इलाज कर रहे हैं, इंस्टेंट आपने जो ट्रीटमेंट करा, उसको हम फर्स्ट एड कहते हैं। जो जीवन को सुचारू रखने, दर्द को कम करने तथा रोगी की स्थिति में गिरावट से रोकने आ, के उद्देश्य से किया जाता है, जब तक सटीक चिकित्सा न प्राप्त हो सके। जैसे मान लीजिए हाथ कट गया तो डॉक्टर तक आप जब जाएंगे तब जाएंगे, उससे पहले आपको उसके हाथ की सफाई करनी है ताकि मिट्टी ना लगे, उस पर बैंडेज करना है कि ज़्यादा खून ना बहे, आपकी स्थिति और नाजुक ना हो, बरकरार रहे, तब तक आप सही सलामत डॉक्टर तक पहुंच जाएं। किसी भी घायल या बीमार व्यक्ति को अस्पताल तक पहुंचाने से पहले उसकी जान बचाने के लिए जो कुछ उपाय किया जाता है उसे प्राथमिक चिकित्सा या फर्स्ट एड कहते हैं। करेक्ट। जैसे यहाँ पे बैंडेज है और ये सारी चीज़ें हैं। बुखार लगी हो तो उसको भाई ज़्यादा सीरियस है तो पैरासीटामोल खिला दो थोड़ा कि थोड़ा बुखार कम, उसके बाद जाए डॉक्टर के पास। प्राथमिक चिकित्सा वह चिकित्सा है जो किसी घायल को अचानक बीमार होने को आपातकालीन सहायता में नियमित चिकित्सा पहले दी जाती है। अच्छा, एक और चीज़, प्राथमिक चिकित्सा मुख्य चिकित्सा नहीं होती। अगर कोई प्रॉब्लम है, अगर आप फर्स्ट एड दे रहे हैं, so that is not a complete treatment, वो मेन ट्रीटमेंट नहीं है, वो फर्स्ट ट्रीटमेंट है। जनरली अगर किसी की तबीयत ख़राब है तो आपने फर्स्ट एड दिया, फर्स्ट एड देने के बाद आप इंतज़ार करते हैं कि ठीक हो जाए, उसके बाद ना ठीक हो तब हम डॉक्टर के पास जाए। फर्स्ट एड, क्योंकि हम तो डॉक्टर हैं नहीं, हमें जो मालूम है हमने वो दे दिया। हमें कोशिश करनी चाहिए कि एटलीस्ट मुख्य चिकित्सा या मेन डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए, और कहीं नहीं तो एक बार गवर्नमेंट स्कूल में जाइए, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाइए, एक रुपये में इलाज जरूर कराइए। एटलीस्ट बात करिए कि हाँ ये समस्या, अब समस्या कोई भी हो सकती है, इग्नोर नहीं करिए। जैसे जनरली पैरों में दर्द होना, पेट में दर्द होना, कमर में दर्द होना, या फिर समय समय पर बुखार लगना, ठंड लगना, अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो गवर्नमेंट डॉक्टर के पास जाइए, एक बार बात करिए कि सर ऐसी प्रॉब्लम। जैसे मैं आपको एक बात बात बताऊँ, अब आप कहोगे मैं कोई ज़्यादा कहानी सुना, कहानी इसलिए सुना रहा हूँ कि ये कोई ऐसा टॉपिक नहीं है जिसको आपको पढ़ने की ज़रूरत है, आप तो ऐसे ही लिख लोगे, लेकिन हाँ थोड़ी सी जानकारी भी हो। कम मेरी भी ज़िंदगी आप ही के सहारे कट रही है ना, मतलब बात करते करते। जैसे मेरे पैर में ना, मतलब मुझे घुटने में प्रॉब्लम थी, तो मेरे दिल में ऐसा वहम था कि यार मेरा घुटना दर्द कर रहा है। कभी कभी होता है ना कि मुझे दर्द कर, दर्द कर, दर्द कर, तो मैं गया ऐसे गवर्नमेंट डॉक्टर के पास गया, मैंने कहा सर ऐसी ऐसी बात है, तो कह रहे अरे यार इस एज में तुम्हारे घुटने में दर्द होने लगा। अब मुझे भी हंसी आई, क्या करते। मैंने कहा कि मैं फुटबॉल कभी खेलता था तो मुझे एहसास है कि एक बार मेरा घुटना मुड़ गया था, इस वजह से मुझे तकलीफ है। तो उसने देखा वखा, कह रहा नहीं कोई देखो बेसिक कोई दिक्कत नहीं है, न्यूट्रिशन मेंटेन रखो, दूध ज़्यादा खाओ और जो भी कैल्शियम्स वाली चीज़ें हैं वो ज़्यादा खाओ। मैं कैल्शियम की दवा लिख देता हूँ, खाओ सही हो जाएगा। दवा लिखा, कैल्शियम खाया, और उस दिन से मेरे दिल में लग गया कि अरे कोई दिक्कत नहीं है। फिर मतलब ठीक लगता है मुझे, अभी एहसास नहीं हुआ कि हाँ मुझे ऐसा दर्द है। तो एक बार मिल लेना चाहिए, गवर्नमेंट हॉस्पिटल के डॉक्टर बहुत अच्छे डॉक्टर होते हैं, ठीक है, पढ़े लिखे डॉक्टर, अगर वो आपको टाइम दे तो।
तो एक बार मिल लेना चाहिए अगर ऐसी कोई समस्या हो तो, ठीक है। तो फर्स्ट एड का अगर हम उद्देश्य की बात करें दोस्तों, तो घायल व्यक्ति की जान बचाना, बिगड़ी हालत, हालात से बाहर निकालना, स्वास्थ्य में सुधार को प्रोत्साहित करना। अब कुछ प्राथमिक सिद्धांत के एक नियम है जिसको ए बी सी नियम कहते हैं, ए बी सी। इसको देख लीजिए, उसके बाद ये वीडियो समाप्त होगी। आपके पास कोई कुछ किस्सा कहानी हो इससे संबंधित तो आप बता सकते हैं, मुझे अच्छा लगेगा, कमेंट में बता दीजिए या फिर कभी कहिए तो मुझे इंस्टाग्राम पे यहाँ पे मुझे मैसेज करिए, बैठ के ऐसे इंटरव्यू करेंगे, एक दूसरे से बातें करेंगे। अब तो बस अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। तो देखो स्वास्थ्य ये है ना जो प्राथमिक चिकित्सा की जो नियम है, रूल ऑफ है A B C. A stand A B C, A for airways मतलब श्वास नली। श्वास नली का मतलब जैसे कोई किसी बच्चे को अगर चोट लग गई या कोई बच्चा बेहोश हो रहा है ना, तो जो जीभ होती है वो अंदर चली जाती है। मतलब तो आपको ये देखना है कि श्वास नली में रुकावट की जांच प्राथमिक चिकित्सा का नियम है। बेहोशी के कारण श्वास नली में रुकावट मतलब सांस थोड़ा रुकने लगता है। बेहोश होने के बाद मुंह की मांसपेशियां ढीली पड़ने लग के कारण जीभ गले के पीछे भाग में चला जाने लगता है, जिससे श्वास नली ब्लॉक हो जाती है। श्वास नली की जांच करने के लिए सबसे पहले उंगलियों की मदद से जीभ को अंदर, मतलब ऐसे नहीं मुड़ जाती है जीभ, आ करने लगते हैं बच्चे, तो उसको सही करिए, डॉ-, डॉक्टर के पास जल्दी जाइए। उसके बाद सुनिश्चित कर लें कि श्वास नली में किसी प्रकार के अवरोध नहीं है, सांस अच्छे से चल रहा है, ठीक है। तो ये ए, ए फॉर एयरवे, राइट, श्वास नली। दूसरा है दोस्तों बी, बी फॉर ब्रीथिंग, सांस उसकी चल रही है कि नहीं। जैसे सांस अगर नहीं चल रही है तो आपको क्या करना है, उसके मुंह में फूंक मारना है, फूंक मारो मुंह में ताकि उसकी श्वास चले, ठीक है, धड़कन को दबाओ, ठीक है। श्वास की जांच करना प्राथमिक चिकित्सा का नियम है। बी फॉर ब्रीथिंग, सबसे पहले अपने कान को घायल व्यक्ति के मुंह के पास ले जाकर उसकी सांस को सुने, देखें और महसूस करें, छाती को ध्यान से देखें कि उसका ब्रीथिंग हो रहा है कि नहीं। यदि वो सांस नहीं ले रहा है तो उसी समय उसको अपने मुंह से माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन देना शुरू करें। इसके लिए घायल व्यक्ति को पीठ के बल लेटा के उसके मुंह को खोले और अपने मुंह से हवा, मतलब ऐसे लेटा के इस तरीके से उसको क्या दे, सांस दे, ताकि वो सांस ले। तो बी स्टैंड फॉर ब्रीथिंग, ठीक है। सी की बात करें दोस्तों, सी मतलब प्राथमिक उपचार नियम में रक्त संचार, उसका ब्लड सर्कुलेशन सही चल रहा है कि नहीं, सी फॉर सर्कुलेशन। सबसे पहले घायल व्यक्ति के मतलब ऐसे नफ्स नहीं हाथ पे देखते हैं, हाथ पे कि हाँ यहाँ पे उसका चल रहा है, चल रहा है, गले पे देखते हैं कि उसको जो पल्स होते हैं वो चल रहा है कि नहीं। इसके लिए गर्दन के कोने कान के नीचे कैरोटिड आर्टरी को ढूंढे और अपनी उंगलियां वहाँ रखें, पल्स महसूस करें। ऐसा करने में पाँच दस सेकंड लगते हैं। यदि पल्स चल नहीं रहे हैं तो मुंह से घायल में हवा मारे, माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन करें और दिल के ऊपर एक हाथ से ऐसे थोड़ा सा रखें, जोर जोर से दबाएं।
ऐसा करने के लिए दो व्यक्ति की आवश्यकता होती है तथा ऐसा करना है तब तथा कब तक, तब तक ऐसा करना जब तक घायल व्यक्ति की सांस नहीं लेने लगता। तो ये होता है ना कभी कभी कंडीशन उसकी सांस रुक, वो पल्स रुक जाती है साथ, तो हम धड़कन में दबाते हैं उसको, माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन यानी कि मुंह से मुंह हवा देते हैं। तो ये चीज़ें करनी चाहिए, ठीक है। तो बस इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करेंगे। कुछ छोटे छोटे टॉपिक से उसको देख लीजिए, बाकी ऐसा कुछ खास नहीं है इसमें, आप अच्छे से लिख सकते हैं, अच्छे बच्चे हैं। लाइक करिए, कमेंट करिए। आज तो अच्छा लगा आप सबसे बात करके, मतलब आज अच्छा लगा मुझे। सांस की जांच करने के लिए नियम का पालन करना इसका सिद्धांत है। यदि चोट लगी हो तो रक्तस्राव को जल्द से जल्द रोकिए। अगर कहीं ब्लड निकल रहा है तो पहले उसको रोकिए, हाथ से रोकिए। अगर आपके पास बैंडेज है तो बैंडेज से रोकिए। यदि किसी व्यक्ति किसी प्रकार का सदमा लगा हो तो उसको संतावना दें, हाँ मतलब थोड़ा सा समझाना भी बहुत ज़रूरी है, ज़रूरी है। यदि किसी व्यक्ति के कारण से बेहोश हो जाता है तो उसे होश में लाने का प्रयास करें, पानी मारना और इस तरीके करें। यदि किसी घटना में व्यक्ति की हड्डी टूट गई हो तो उसको सीधा करने का प्रयास करता है तो दर्द को कम करें। जिस टूट गई है तो उसको सीधा कर दें, ठीक है। जितनी जल्दी संभव हो घायल व्यक्ति को नज़दीकी अस्पताल तक पहुंचाइए। ये है भाई कुछ सिद्धांत। चलिए ये लास्ट पॉइंट है, इसके बाद ये वीडियो समाप्त हो जाएगी। तो इस वीडियो में अभी ये क्या पॉइंट है, ये जैसे कि कुछ बीमारियों के बारे में आपसे पूछता है। संक्रमण बीमारियां, कॉन्टीजियस डिजीज़, वो बीमारियां जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक फैल जाती हैं। जैसे ऐसा रोग जो प्रत्यक्ष रूप से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संक्रमित कर सकता है उसे हम संक्रमण रोग कहते हैं। यह रोग जीवित परजीवी द्वारा पोषक के शरीर पर आक्रमण कर, कर देना हो, से होता है या सूक्ष्म आकार के जीव से हो, जैसे वायरस होते हैं, तो एक दूसरे से दूसरे, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचने वाली, एक व्यक्ति से दूसरे को संक्रमण होने वाली बीमारी को संक्रमण रोग कहते हैं, कॉन्टेजियस डिजीज कहते हैं। यह व्यक्ति के शरीर में प्रवेश करता है तथा तेजी से अपनी संख्या को वृद्धि करते हैं। वायरस की बात हो रही है। इनकी वृ-, इनकी वृद्धि इतनी बढ़ जाती है कि यह उस शरीर को आश्रय बना, स्थान बना लेते हैं। यह रोग एक दूसरे के संपर्क में आने से आसानी से संक्रमित हो जाते हैं, जैसे हैजा, मोती क्षय, क्या है ये क्षय रोग, मलेरिया, इन्फ्लुएंजा, पीलिया आदि। अब आप कोरोना वायरस भी लिख सकते हैं। कुछ मुख्य संक्रामक रोगों का विवरण निम्नलिखित है। गैर संक्रमण की बात करें, ऐसी बीमारियां जो संक्रमण से नहीं फैलती। अच्छा, इसकी भी जानकारी जरूरी है क्योंकि कभी-कभी ऐसी बीमारियां होती है कि हम अनजाने में उससे बच रहे हैं, अरे उसको ये बीमारी नहीं। पहले देखो, जैसे मान लीजिए डायबिटीज़ होना, जैसे किसी बेटी को, किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ है, मतलब मधुमेह है, मीठा जिसकी शुगर लेवल बढ़ जाता है, हम उसके पास कितना भी बैठेंगे हमें डायबिटीज़ नहीं होगा, वो उसी को होगा। ब्लड बीपी का लो होना या हाई होना या दिल की बीमारी होना, तो ऐसा नहीं है कि हालांकि दिल की बीमारी ये वाली बीमारी ना हो, <laughs> दिल टूटने वाली बीमारी ना हो। और ठीक है, चलिए। असंक्रामक रोग मुख्यतः आंतरिक कारणों से होता है। इस श्रेणी में हार्मोन्स की गड़बड़ी और एलर्जी आदि से उत्पन्न होने वाले रोग आते हैं। कुपोषण भी असंक्रामक रोग की ही श्रेणी में आता है। इसके अतिरिक्त अनियमित जीवन शैली से भी असंक्रामक, अनियमित जीवन जीवन शैली मतलब आप हमेशा सोए रहते हैं, कोई फिजिकल एक्सरसाइज नहीं, कोई योगा नहीं, कोई व्यायाम, कोई नमाज, इस तरीके की चीज़ें होनी चाहिए जीवन में। अगर अनियमित आपकी लाइफ स्टाइल है तो उससे भी बीमारियां आपको हो सकती हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है भाई, गैर संक्रमण, नॉन कॉन्टेजियस डिजीज़ है। बस यही टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक था। इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करेंगे। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो से जुड़े रहने के लिए। मैं आशा करता हूँ कि ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। देखिए, बस ऐसे ही अच्छा लगता है आप सबसे बात करना और इसीलिए मैं वीडियोस बना देता हूँ। ये कोई ऐसा टॉपिक नहीं था जिसको आपको पढ़ने की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा याद करने की ज़रूरत है, मगर हाँ ऐसा टॉपिक था कि अगर एक बार देख लेंगे तो कल आपको एग्जाम्स में लिखने में आसानी होगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो अपने तरीके से भी कुछ कहिए ज़रा, कुछ बोलिए ज़रा। इस बार तो हम आपसे कुछ कहे भी नहीं, आप चले गए। कमेंट में अपनी राय प्रतिक्रिया देना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अपने कॉलेज ग्रुप में अगर आप शेयर कर सकते हो तो मुझे बहुत खुशी होगी, शेयर करें, अपने दोस्तों तक जोड़ें और ऐसे ही साथ बनाए रहें। हम आगे की पढ़ाई भी साथ में करते रहेंगे। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। बहुत खुश रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।